नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है। Very good morning to all of you. आज है 15 दिसंबर, तो देश प्रदेश की बड़ी खबरों पर नजर डालते हैं। ओमिक्रॉन को लेकर महाराष्ट्र से आई चिंताजनक खबर, आठ लोग मिले हैं संक्रमित, किसी भी दूसरे देश का दौरा नहीं किया गया है। देश में मंगलवार को कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के 12 नए मामले सामने आए। एक दिन में मिले नए वेरिएंट में संक्रमितों की अब तक की यह सबसे बड़ी संख्या है। इनको मिलाकर ओमिक्रॉन के कुल मरीजों की संख्या महाराष्ट्र में 28, दिल्ली में 6, देश में तिरपन हो गई है। अब तक सात राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ में ओमिक्रॉन के केस मिल चुके हैं। सबसे चिंता की बात यह है कि महाराष्ट्र में मिले आठ में से एक भी मरीज ने हाल फिलहाल किसी दूसरे देश की यात्रा नहीं की है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यौन कर्मियों को राशन कार्ड, वोटर आईडी व आधार कार्ड दे सरकार। सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को कहा कि हर नागरिक को मूल अधिकार प्रदत्त है और उसका पेशा चाहे कुछ भी हो। इसके साथ ही कोर्ट ने केंद्र, सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को यौन कर्मियों को मतदाता पहचान पत्र, आधार और राशन कार्ड जारी करने की प्रक्रिया फौरन शुरू करने और उन्हें राशन उपलब्ध कराने रखने का निर्देश दिया है। हेलीकॉप्टर क्रैश में शहीद हुए स्क्वाड्रन लीडर कुलदीप सिंह के परिवार को एक करोड़ राशि देगी राजस्थान सरकार। राजस्थान सरकार ने स्क्वाड्रन लीडर कुलदीप सिंह के परिवार के लिए एक करोड़ रुपए की अनुग्रह राशि की घोषणा की है। आठ दिसंबर को तमिलनाडु में हुई हेलीकॉप्टर दुर्घटना में सीडीएस जनरल बिपिन रावत, पत्नी मधुलिका रावत और ग्यारह अन्य लोगों की जान चली गई थी। दुर्घटना में ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह अकेले जीवित बचे हैं और वर्तमान में इलाज के लिए बेंगलुरु के वायुसेना कमांड अस्पताल में भर्ती हैं। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मंगलवार को ट्वीट करके इसकी घोषणा की है। ओमिक्रॉन वेरिएंट की स्थिति पर नागरिक उड्डयन की पैनी नजर, अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें इकतीस जनवरी तक रहेंगी स्थगित। नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने मंगलवार को कहा कि सामान्य अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट की स्थिति पर निर्भर करेंगी और संबंधित अधिकारी स्थिति पर नजर बनाए रखेंगे। 26 नवंबर को डीजीसीए ने भारत से और भारत के लिए वाणिज्यिक अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को 15 दिसंबर से फिर से शुरू करने का फैसला किया था, लेकिन ओमिक्रॉन वेरिएंट सामने आने के बाद एक हफ्ते के भीतर ही उसे अपना फैसला स्थगित करना पड़ा। सीडीएस बिपिन रावत के साले की जमीन पर बिना सहमति अधिग्रहण कर शुरू कर दिया सड़क निर्माण, सोशल मीडिया पोस्ट के बाद रुका काम। सीडीएस स्वर्गीय बिपिन रावत के साले यशवर्धन सिंह अंतिम संस्कार में शामिल होने के लिए दिल्ली में थे और इसी दौरान बिना उनकी सहमति के शहडोल जिला प्रशासन ने उनकी निजी जमीन अधिकृत कर ली और उस पर सड़क का निर्माण शुरू कर दिया। भारत आने वाले सभी अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए आरटीपीसीआर टेस्ट की प्री बुकिंग जरूरी है, सिंधिया ने कही ये बात। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को लेकर चिंता बढ़ती जा रही है। ऐसे में भारत सरकार की ओर से कुछ आदेश पारित हुए हैं। 20 दिसंबर से छह प्रमुख हवाई अड्डों दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई के साथ साथ बेंगलोर और हैदराबाद पर पहुंचने वाले जोखिम वाले देशों के सभी अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों को अनिवार्य रूप से आरटीपीसीआर टेस्ट की प्री बुकिंग करवानी होगी। उड्डयन मंत्रालय ने इस बात की जानकारी दी।
रंगदारी मामले में महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की न्यायिक हिरासत 27 दिसंबर तक बढ़ी। सौ करोड़ रुपए के रंगदारी मामले में महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की मुश्किलें एक बार फिर से बढ़ गई हैं। अदालत ने मंगलवार को पूर्व गृह मंत्री देशमुख की न्यायिक हिरासत 27 दिसंबर तक बढ़ा दी है। वर्तमान में वह मुंबई के ऑर्थर रोड जेल में बंद हैं। एक तरफ जहाँ निलंबित सिपाही सचिन वाजे ने राज्य द्वारा नियुक्त एक सदस्यीय उच्च स्तरीय जाँच समिति में बताया कि अनिल देशमुख ने पैसे की मांग नहीं की थी, वहीं दूसरी तरफ देशमुख की मुश्किलें कम होने की बजाय और बढ़ती जा रही हैं। 24 घंटे की बात करें तो कोरोना केसेस में पाँच हजार सात सौ चौरासी नए मामले आए हैं, ढाई सौ लोगों की जान गई है, दो सौ बावन लोग जान गई है और सात हजार नौ सौ पिचानवे लोग रिकवर कर पाए हैं। देश में अब तक की एक्टिव मामलों की बात करें तो अठासी हजार नौ सौ तिरानवे है। सरकार ने पिछले तीन वित्तीय वर्षों में पेट्रोल डीजलों पर करों से आठ लाख करोड़ रुपए कमाए हैं। एम एफ सीतारमन ने कहा है, केंद्र ने पिछले तीन वित्तीय वर्षों के दौरान पेट्रोल डीजल पर करों से लगभग आठ पॉइंट जीरो दो लाख करोड़ रुपए कमाए हैं, जिसमें से अकेले वित्त वर्ष 2015 में तीन पॉइंट सात एक लाख करोड़ रुपए में अधिक एकत्रित किए गए। सैफ अली खान पिछले एक हफ्ते से मुंबई में नहीं है। बीएमसी का करीना के परिवार पर सहयोग नहीं करने का आरोप। मुंबई नगर निगम बीएमसी ने करीना कपूर और अमृता अरोड़ा पर कोविड 19 के लिए दो अभिनेत्रियों के पॉजिटिव आने के बाद कोविड के मानदंडों का उल्लंघन करने का आरोप लगाया है। अब बीएमसी आरोप लगा रही है कि करीना का परिवार उनका सहयोग नहीं कर रहा है। बार-बार पूछताछ के बाद उन्होंने खुलासा किया कि सैफ अली खान मुंबई में नहीं है। Twitter इंडिया के पूर्व प्रमुख मनीष माहेश्वरी ने पद छोड़ दिया, एडटेक स्टार्टअप लॉन्च किया। Twitter इंडिया के पूर्व पूर्व प्रमुख मनीष माहेश्वरी, जो इस साल की शुरुआत में खाता हटाने पर राजनीतिक तूफान के बीच अमेरिका में कंपनी के मुख्यालय में एक बड़ी भूमिका में चले गए, कथित तौर पर माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म छोड़ रहे हैं। वो अब सीईओ पराग अग्रवाल के अधीन है, खुद का एडटेक स्टार्टअप वो शुरू करने जा रहे हैं। तो ये थी दोस्तों देश प्रदेश से जुड़ी कुछ खबरें। इसी तरीके से ये खबर हर रोज पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें।